हेलो गाइस, सो यार वेलकम बैक एंड भाई आ चुका हूं मैं फिर से एक और न्यू वीडियो लेकर। एंड गाइस आज की इस वाली वीडियो के साथ हम स्टार्ट करने जा रहे हैं अपनी minecraft HARDCORE की एक न्यू जर्नी। अब इससे पहले भी हम minecraft HARDCORE खेल रहे थे एंड उसमें हमने 300 डेज कंप्लीट भी कर लिए थे, लेकिन उसके बावजूद मैं यहाँ पर ये नई HARDCORE जर्नी स्टार्ट करने जा रहा हूँ। अब इसके पीछे कुछ छोटे छोटे रीजन है। पहला कि वो 100 डेज का वर्ल्ड था एंड सेकंड चीज की वो थोड़ा पुराने वर्जन में था। एंड ये जो हम नई HARDCORE जर्नी बनाने जा रहे हैं ना, ये है minecraft 1.18 के अंदर, मतलब बिल्कुल लेटेस्ट वाले के अंदर अपनी नई HARDCORE जर्नी हम स्टार्ट करने वाले हैं। एंड साथ में आप लोग ये भी सोच रहे होंगे कि भाई अपनी जो वो वॉर की सीरीज चल रही थी उसका क्या रिजल्ट आया, क्या हुआ, सर्वाइवल वर्ल्ड बचा या नहीं बचा। तो उन सारे सवालों के जवाब आपको मिलेंगे जनवरी में। जी हाँ, मतलब अभी तक आपने उसके छह एपिसोड्स देखे होंगे एंड आपको आधी स्टोरी पता चल चुकी है, लेकिन एंड साथ साथ बहुत सारे क्वेश्चंस रह गए होंगे आपके दिमाग में, लाइक हीरो ब्राइन हमारी साइड हुआ या नहीं, होमांस का क्या हुआ, नल का क्या हुआ, और एंडिंग में हमारा वर्ल्ड बचा या नहीं बचा, हीरो ब्राइन, एनटीटी 303 और नल के साथ लास्ट में क्या होगा। तो इन सारे सवालों के जवाब आपको मिल जाएंगे पार्ट टू में, जो कि रिलीज होगा जनवरी 2022 में। तो उससे पहले जल्दी से उस सब्सक्राइब वाले बटन को दबा दो, बिकॉज हम नेक्स्ट माइलस्टोन के काफी ज्यादा क्लोज हैं। तो जिसने भी सब्सक्राइब नहीं कर रखा जल्दी से सब्सक्राइब कर दो और उस बेल के आइकन कॉल पे कर देना, जिससे कि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक मिल सके। तो चलो अब बातें बहुत कर ली। अब देखो ये हमारी नई HARDCORE जर्नी है और इसमें भी हम बहुत ज्यादा तगड़ी तगड़ी चीजें करने वाले हैं, लाइक अपने सर्वाइवल सीरीज जैसी। लेकिन उससे पहले क्या आपको अपने एंड्रॉइड मोबाइल की लाइव लोकेशन जाननी है, या फिर आपको ये जानना है कि आपका दोस्त, भाई, बहन या फिर कोई भी फैमिली मेंबर कहां पे है, क्या कर रहा है? तो इसके लिए आ चुका है लोकेशन ट्रैकर FamiSafe. तो मैं बताता हूं आपको इसके लाइव लोकेशन के फीचर के बारे में। तो इसके लिए आपको दो ऐप चाहिए। पेरेंटल कंट्रोल ऐप को आपको अपने फोन के अंदर इंस्टॉल कर लेना है और दूसरी ऐप आपको चाहिए FamiSafe जूनियर। अब दोनों ऐप में आपको जल्दी से लॉगिन करके रजिस्टर कर लेना है। अब नीचे की तरफ सेकंड ऑप्शन में आपको फीचर का ऑप्शन मिल जाएगा एंड राइट साइड में अपर कॉर्नर में जाने के बाद आपको रियल टाइम लोकेशन पे क्लिक कर देना है एंड इसकी वजह से आप इजीली लोकेशन ट्रैक कर सकते हो एंड साथ साथ आप उनकी लोकेशन हिस्ट्री भी देख सकते हो। तो जल्दी से जाके इस कमाल के एप्लीकेशन को डाउनलोड करो, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, और अपने फैमिली एंड फ्रेंड से जुड़े हुए रहो। अब देखो जब भी आप एक न्यू जर्नी स्टार्ट करो ना, तो सबसे पहले उसके लिए आपको एक अच्छी जगह ढूंढनी है। मतलब मेरा तो यही मानना है, जिससे कि आगे चल के मेरे को कोई भी दिक्कत ना आए। तो यहाँ पे तो यार वाटर आ चुका है और ये दूसरी बायोम है, मतलब कि यहाँ पे तीन बायोम एक साथ है। ये काफी ज्यादा अच्छी चीज है, लेकिन यहाँ पे बिल्कुल भी प्लेन जगह नहीं है, तो दैट्स वाई यहाँ पर मैं अपनी जर्नी स्टार्ट नहीं कर सकता हूँ। सबसे पहले मेरे को एक प्लेन जगह ढूंढनी पड़ेगी एंड साथ में मैं थोड़ा वुड भी ले लेता हूँ, बिकॉज वुड से मैं थोड़े स्टार्टिंग के टूल्स बना लूंगा। और भाई सच में लिटरली इस HARDCORE जर्नी में ना मैं इतनी ज्यादा तगड़ी तगड़ी चीजें बनाने वाला हूँ।
सोची ना होगी।
खैर फिलहाल के लिए मैंने स्टिक बनाई एंड देन इसके बाद हम बनाएंगे एक एक्स, एक पिकैक्स एंड यहाँ पे मैंने कलेक्ट कर ली अपनी क्राफ्टिंग टेबल। Let's go. सामने की तरफ आपको ये जगह दिख रही होगी, क्या पता ऊपर जाने के बाद मेरे को कुछ प्लेन जगह मिल जाए, और अगर वहां पे थोड़ी प्लेन जगह मिल जाती है ना तो भाई तो ऊंचाई से यहाँ का व्यू क्या ही लगेगा। खैर फिलहाल के लिए मैं चल के देखता हूँ फटाफट वहां पे कि जिस टाइप की जगह मैं सोच रहा हूँ उस टाइप की जगह है या फिर नहीं। और भाई यहाँ पर मेरे हार्ट्स भी कम हो गए। भाई HARDCORE जर्नी में यही है कि अगर एक बार मरा तो सब खत्म हो जाएगा। और प्लीज इस वर्ल्ड में कोई दिक्कत ना हो, लाइक मेरे सर्वाइवल वर्ल्ड जैसी, जैसे वहां पे तो आपको पता ही है कि पिछले कुछ महीनों से कितनी ज्यादा गंदी भसड़ सी मच रही है। खैर फिलहाल के लिए मैं फटाफट ऊपर पहुंचता हूँ।
A few moments later.
तो फाइनली गाइस यहाँ पे यार मैं ऊपर पहुंच चुका हूँ और ये जगह मेरे को थोड़ी ठीक ठाक सी तो लग रही है। और यहाँ से भाई व्यू देखो आप, मतलब क्या ही लगेगा। यहाँ पे मैं अपना घर बनाऊंगा और यहाँ से जब मैं आऊंगा तो नीचे की तरफ व्यू। ओके अब मैं थोड़ा इस जगह को और थोड़ा एक्सप्लोर कर लेता हूँ। तो गाइस अब मेरे सामने भाई दो तीन ऑप्शन आ चुके हैं। पहला, मैं अपना घर यहाँ पे बना सकता हूँ क्योंकि ये जगह भी थोड़ी सही है, बस इसको थोड़ा सा प्लेन करना पड़ेगा। एंड सेकंड ऑप्शन है मेरे पास सामने की तरफ, अब वो जगह भी मेरे को काफी ज्यादा सही लग रही है और ये जगह भी। अब मैं अब लिटरली सच बताऊं तो मैं कंफ्यूज हो चुका हूँ कि अपनी जर्नी कहाँ से स्टार्ट करूँ।
One eternity later.
तो गाइस फाइनली मैंने डिसाइड कर लिया कि मैं अपना घर कहाँ पे बनाऊंगा। मैं बनाऊंगा सामने की तरफ। अब यहाँ पे मैं इसलिए नहीं बना रहा हूँ because ये जगह थोड़ी ऊंचाई पे है। अब इसका फायदे भी हैं और नुकसान भी है। फायदा ये है कि यार मेरे को ऊंचाई से सब कुछ दिखेगा और नुकसान ये है कि इतनी ऊंचाई पे मैं सिर्फ लिमिटेड चीजें बना पाऊंगा, लाइक घर एंड छोटे मोटे फार्म्स। अब आगे चल के यार मैं बहुत सारी बड़ी बड़ी चीजें बनाने वाला हूँ, तो उसके लिए मेरे को एक प्लेन सरफेस चाहिए होगा और इतनी ऊंचाई पे तो मैं प्लेन सरफेस बना भी नहीं सकता आगे जाके, इसलिए मैं नीचे से ही स्टार्ट करूंगा। और भाई रात भी हो रही है तो फटाफट मैं बेड वगैरह भी बना लेता हूँ। तो फाइनली गाइस यहाँ पे सो के मैंने दिन कर लिया है और हो चुकी है एक नई सुबह। फाइनली स्टार्ट होती है अपनी न्यू HARDCORE जर्नी। और देखो यहाँ पर मैं अपना घर बनाने वाला हूँ बिकॉज ये थोड़ी प्लेन जगह है एंड बाद में यार इस पूरे एरिया को प्लेन करने में मेरे को ज्यादा दिक्कत भी नहीं आने वाली। यहाँ पे मेरे को इजीली ट्री भी मिल जाएंगे, दो तीन बायोम भी पास में है, तो सही जगह है और मेरे को और ज्यादा टाइम वेस्ट भी नहीं करना चाहिए। तो चलो यार फटाफट मैं जाके अब सबसे पहले स्टोन ले आता हूँ और उसके टूल्स वगैरह बना लेता हूँ। तो फाइनली गाइस यहाँ पे यार मैंने almost one stack cobblestone collect कर लिया है और ये टाइम है थोड़ी वुड कलेक्ट करने का। तो फाइनली गाइस यहाँ पे यार मैंने थोड़ी वुड भी कलेक्ट कर ली है और फटाफट चल के यार थोड़ी जरूरी सामान बना लेता हूँ। जैसे हमारे पास थोड़ा फूड हो जाएगा एंड देन इसके बाद हम जाएंगे माइनिंग के लिए बिकॉज HARDCORE है, एक बार मारा सब खत्म हो जाएगा। तो दैट्स वाई सबसे पहले मेरे को चाहिए होगा एक आर्मर जिससे कि मैं थोड़ा पावरफुल हो जाऊं। तो फटाफट खाना लेता हूं एंड इसके बाद हम चलेंगे फटाफट माइनिंग पे।
Ten seconds later.
तो चलो गाइस यहाँ पे यार मैं माइनिंग के लिए टोटली रेडी हो चुका हूँ। मेरे पास स्टोन की पिकैक्स है प्लस थोड़ा बहुत खाना है और अब फटाफट चलते हैं माइनिंग पे। पीछे की तरफ मैंने केव देखी थी तो उसी केव के अंदर मैं जाने वाला हूँ। एंड फिलहाल की बात करें तो मेरे पास टॉर्च नहीं है तो मैं फटाफट एक टॉर्च भी बना लेता हूँ। तो फाइनली गाइस यहाँ पे मैंने बना ली है टॉर्च, अब चलते हैं फटाफट। तो गाइस ये है वो केव एंड देख सकते हो सामने की तरफ मेरे को थोड़ा सा आयरन दिख रहा है, तो चलो फटाफट जाके मैं उस वाले आयरन को ले लेता हूँ। एंड देन सबसे पहले मैं बनाने वाला हूँ एक शील्ड। शील्ड बनाने के लिए यार मैं वुड तो लेके ही नहीं आया, कोई नहीं मैं फटाफट जाके ले आऊंगा, लेकिन फिलहाल के लिए मैं फटाफट आयरन ले लेता हूँ।
चलो गाइस सारा सामान रेडी हो चुका है और प्लस रात भी हो चुकी है और उससे पहले मैं फटाफट शील्ड बना लेता हूँ। और वैसे भी हम केव में जाने वाले हैं तो बाहर से हमें फर्क नहीं पड़ता दिन हो या रात, हम तो यार अपनी करेंगे माइनिंग और कलेक्ट करेंगे आयरन। तो फाइनली गाइस हमें मिल चुका है अपने HARDCORE का पहला आयरन। और फटाफट मैं बना लेता हूँ प्लैंक्स एंड then इसके बाद इससे मैं बनाऊंगा शील्ड। भाई इससे पहले मोब्स है, मैं फटाफट मेरे को फटाफट यहाँ से निकलना है। यहाँ पे मैं लगाऊंगा crafting table, let's go. Oh shit, यहाँ पे तो स्पाइडर है, नहीं ओ भाई मोब्स भी है भाई, मैं पता अभी यार मैं स्केलेटन, भाई सब कुछ है क्या यहाँ पे? Shit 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 shit, गई एक, आजा बेटा। ओ ये इसने इसको मार दिया, जाओ आपस में लड़ो, लड़ो आपस में, और जो जो इनमें से बच जाएगा मैं उसको मार दूंगा। ओ यस, ये ले बेटा, मर जा स्केलेटन। यस भाई फाइनली सर्वाइव कर लिया मैंने किसी तरीके से। भाई तीनों को देख के मैं तो एक बार को डर गया था बिकॉज मेरे पास आर्मर नहीं है, लेकिन ये तो बच्चों का खेल था मेरे लिए। खैर फिलहाल के लिए मैं आगे बढ़ता हूँ। और भाई कितनी ज्यादा बड़ी केव है यार ये। ओ भाई अभी यहाँ से मैं नीचे गिर जाता, कोई नहीं। ओह यहाँ पे थोड़ा कॉपर है, खैर कॉपर की मेरे को इतनी ज्यादा जरूरत तो नहीं है, लेकिन फिर भी मैं ले लेता हूँ, क्या पता आगे कुछ काम आ जाए। अब गाइज मेरे को यहाँ से नीचे जाना है तो मैं जाऊंगा माइन करके। तो फाइनली गाइज मेरे को मिल चुका है और आयरन, और यहाँ से मैं ले लेता हूँ थोड़ा कोल। भाई मेरे को तो लगता है इस पूरी केव में ही आयरन नहीं है। अब अब मेरे को दूसरी केव में जाना पड़ेगा और बाहर की तरफ रात भी हो रही है, तो मैं ऐसे करता हूँ सबसे पहले मेरे पास जितना भी आयरन है उसको मैं स्मेल्ट कर लेता हूँ। तो गाइज यहाँ पे मेरे पास पांच आयरन हो चुके हैं। तो सबसे पहले मैं बनाने वाला हूँ हेलमेट, बिकॉज सिर काफी ज्यादा जरूरी है। और यहाँ पे बन चुका है हेलमेट। तो गाइज यहाँ पे मैं दूसरी केव में आया था और भाई कॉपर, भाई कितना कॉपर भर दिया यार। भाई आयरन दे दो, मेरे को तो लगता है आयरन की जगह कॉपर ही कॉपर भर दिया। फाइनली गाइज मैं आया हूँ इस वाली केव में। भाई ऐसा है ना, मैं नहीं खेल रहा भाई ये गेम, भाई कॉपर ही कॉपर भर दिया भाई, क्या अपडेट है यार ये। यस तो फाइनली गाइज मेरे को सामने की तरफ थोड़ा आयरन दिख रहा है, तो चलो फटाफट जाके उसको लेते हैं। और गाइज यहाँ पे एक ज़ोंबी विलेजर है, अब मेरे को इसको मारना चाहिए या फिर नहीं। मैं इसको ऐसे करता हूँ कि इसमें डाल देता हूँ, चल भाई। तो गाइज यहाँ पे यार मैंने इसको ट्रैप कर दिया है और अब इसके हाथ में कुछ दे देता हूँ। तो फाइनली गाइज मैंने यार ज़ोंबी विलेजर को यहाँ पे ट्रैप कर दिया, बिकॉज हो सकता है कि ये आगे चल के मेरे कुछ काम आ जाए। एंड यहाँ पे मैंने थोड़े ब्लॉक्स भी गिरा दिए हैं, प्लीज ब्लॉक्स उठा लियो भाई। एंड अभी के लिए मैं निकलता हूँ भाई यहाँ से आयरन ढूंढने। तो यहाँ पे मिल चुका है मेरे को थोड़ा और आयरन, थोड़ा और आयरन। एंड गाइस टाइम आ चुका है नेक्स्ट केव में जाने का। और गाइस यहाँ पे यार मेरे को सामने की तरफ एक शिपरेक भी दिख रहा है, तो चलो फटाफट जाके मैं देखूंगा कि उसकी चेस्ट में क्या है। तो गाइस पहली चेस्ट में मेरे को मिला एक मैप। चलो बाहर निकलता हूँ मैं यहाँ से। ओ शिट, मेरे को डैमेज पड़ना स्टार्ट हो गया। तो गाइस यहाँ पे यार चेस्ट में भी मेरे को कुछ खास सामान नहीं मिला। तो गाइस यहाँ पे यार मेरे को मिली है एक और केव, और अब मैं यहाँ से करने वाला हूँ एमएलजी। अगर ये एमएलजी हो गई तो ठीक है, वरना ये मेरे इस HARDCORE वर्ल्ड की लास्ट एमएलजी हो सकती है। वर्ल्ड शुरू होती खत्म भी हो सकता है। तो चलो थ्री टू वन, और मैं कर लूंगा, ईजी कर लूंगा, इजी, मेरे को पता है यार। खैर अभी के लिए मैं फटाफट और आयरन ढूंढता हूँ। तो फाइनली गाइस यहाँ पे यार मेरे पास जितना भी आयरन था वो मैंने स्मेल्ट होने के लिए डाल दिया है। एंड इसके बाद हम बनाने वाले हैं अपना ओपी आर्मर। तो सबसे पहले मैं बनाऊंगा एक वेस्ट, then leggings, then shoes and एक पिकैक्स, और अब रह गई है अपनी आयरन एक्स एंड एक सोर्ड। और गाइस फाइनली मेरा आयरन का आर्मर तैयार हो चुका है, प्लस आयरन के टूल्स और शील्ड के साथ। और ये टाइम है अपनी जगह पर वापस जाने का। तो गाइस इसी के साथ हम एंड करते हैं इस पहले एपिसोड को। अब इस पहले एपिसोड में हम जहां से अपनी जर्नी कंटिन्यू करने वाले हैं वो जगह हमने ढूंढ ली है, प्लस हमने एक ओपी आर्मर प्लस टूल्स बना लिए है। अब आगे के लिए मेरे कुछ क्वेश्चन है आपसे एंड जिनका जवाब आपको कमेंट सेक्शन में देना है। फर्स्ट कि मैं जो फार्म बनाऊं वो नॉर्मल बनाऊं जितने होते हैं या फिर बड़े, अपनी सर्वाइवल सीरीज से भी बड़े फार्म बनाऊं। एंड सेकंड चीज कि नेक्स्ट वाले एपिसोड में मैं सोच रहा हूं एक अच्छा सा घर बनाने का, तो मेरे को एक बड़ा सा कैसल बनाना चाहिए या फिर स्टार्टिंग के लिए मॉडर्न हाउस, और जब हमारे पास इनफ मटेरियल्स हो जाएंगे तब मेरे को कैसल बनाना चाहिए। और बाकी 1.18 मैं पहली बार खेल रहा हूं, तो अगर आपको कोई भी सजेशन हो या फिर कोई भी न्यू टिप्स एंड ट्रिक्स हो 1.18 के लिए तो वो मेरे को कमेंट सेक्शन में जरूर बता देना। न्यू हो और मेरी वीडियोस पहली बार देख रहे हो तो यार क्या कर रहे हो, नीचे सब्सक्राइब का बटन उसको दबाओ, कंप्लीटली फ्री है, और बेल के आइकन कॉल पे कर देना एंड शेयर कर देना इस वाली वीडियो को अपने minecraft वाले दोस्तों के साथ, जिससे कि वो भी हमारे साथ इस कमाल की जर्नी में जुड़ सकें। एंड साथ साथ आप मेरे को Instagram पे भी फॉलो कर सकते हो, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, मैं वहां पे काफी ज्यादा एक्टिव रहता हूं। सो गाइस मैं मिलता हूं आप सभी को ऐसी एक और न्यू कमाल की वीडियो के साथ, तब तक के लिए see you in the next video, peace.